नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि दोस्तों अगर आप क्लास 12 में हैं तो आज हम बात करेंगे Chemistry में हेलो एल्केन चैप्टर की। दोस्तों बता दें कि अगर आप क्लास 12 में हैं तो आपका बोर्ड एग्जाम बहुत करीब आने वाला है। तो दोस्तों बता दें कि उसकी तैयारी को देखते हुए हम इस टॉपिक को अलग-अलग पार्ट में करके ला रहे हैं, ठीक है। बताइए दोस्तों, देखिए टॉपिक क्या है हमारी, Chloroform banane ki prayogshala vidhi है, उसको रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा समझाना है। और बता दें कि ethyl alcohol तथा एसीटोन से Chloroform कैसे प्राप्त करेंगे, अभिक्रिया सहित समझाना है। दोस्तों बता दें कि क्लास 12 की Chemistry का एक चैप्टर है हेलो अल्केन, और उसमें यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है जो कि हर बार एग्जाम में पूछा जाता है किसी न किसी तरीके से। दोस्तों बता दें कि क्वेश्चन कई तरीके से पूछा जा सकता है, जैसे क्या होता है जब करके पूछा जा सकता है, या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि Chloroform banane ki prayogshala vidhi का सचित्र वर्णन भी पूछ सकता है, या फिर आपसे पूछ सकता है कि Chloroform banane की रासायनिक अभिक्रिया का रासायनिक समीकरण दीजिए, वो भी करके पूछ सकता है, या फिर Chloroform को दो विधियों से बनाया जाता है, सॉरी दो यौगिकों से बनाया जाता है, एक ethyl alcohol से बनाया जाता है, दूसरा एसीटोन से बनाया जाता है। दोस्तों बता दें कि इस तरह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ethyl alcohol से Chloroform कैसे प्राप्त करेंगे, ठीक है, या फिर पूछा जा सकता है कि एसीटोन से Chloroform कैसे प्राप्त करेंगे, रासायनिक अभिक्रिया देकर समझाइए, ठीक है। तो आइए इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि इसका आंसर हम लोग कैसे दे पाएंगे, ठीक है, बड़े ही आसानी से, बड़े ही सरलता से, बड़े ही सरल तरीके से। और बता दें कि कैसे एसीटोन तथा ethyl alcohol दोनों से ही हम Chloroform को बना सकते हैं। तो आइए चैनल पर बने रहिए दोस्तों। अगर हाँ चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। आइए दोस्तों चलते हैं, बिना टाइम पास के शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए ethyl alcohol है और एसीटोन है, दोनों से हमको Chloroform बना सक, बनाना है, दोनों से हम Chloroform को बना सकते हैं। और बता दें कि जब आपसे पूछा जाए Chloroform banane ki prayogshala vidhi अगर आपसे पूछा जाए तो आप किसी से भी बना सकते हैं, ethyl alcohol से भी एसीटोन से भी, जैसे आपको अच्छा लगे, ठीक है। लेकिन अगर आपसे ethyl alcohol पूछ दिया तो पहले हम लोग ethyl alcohol देखते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं ethyl alcohol से कैसे Chloroform बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों नोट करिए एक चीज कि आपको मालूम होगा क्लास टेंथ में आप पढ़ेंगे C A O C L two के बारे में, ठीक है। ये क्या है, यह है विरंजक चूर्ण जिसको ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं। और दोस्तों बता दें कि ये अगर ब्लीचिंग पाउडर है ना तो इसको आपको पानी में डालना है। आप जानते हैं कि अगर पानी गंदा हो गया है या पानी में कीड़े मकोड़े पड़ गए हैं तो पानी में कीटनाशक दवाओं को छिड़काव किया जाता है जिससे कि पानी पीने योग्य हो सकता है। दोस्तों बता दें कि यह विरंजक चूर्ण है, अगर इसको पानी में डाल देंगे तो पानी में जो कीटनाशक, जो कीड़े मकोड़े रहते हैं ना वो नष्ट हो जाते हैं, मर जाते हैं। तो देखिए दोस्तों बता दें कि ethyl alcohol से जब आप बनाने जाएं, चाहे एसीटोन से बनाने जाएं, सबसे पहले आपको किससे मिलना है, ब्लीचिंग पाउडर से। यानी आपको लेना है सबसे पहले ब्लीचिंग पाउडर, और ब्लीचिंग पाउडर को पानी में डाल देना है। पानी मतलब एच टू ओ, ठीक है। और जब आप डाल देंगे ब्लीचिंग पाउडर को पानी में तो होगा क्या, आइए इधर देखते हैं। सबसे पहला काम क्या करना है दोस्तों, देखिए ब्लीचिंग पाउडर को लेना है C A O C L two, ये है ब्लीचिंग पाउडर या विरंजक चूर्ण या विरंजक पाउडर, ठीक है। इसको पानी में डालना है, पानी मतलब एच टू ओ, और जब आप इसको पानी में डाल देंगे तब होगा क्या, देखिए ये है कि आपका C A O C L two, यहाँ पर ओ है, यहाँ पर ओ है। आप जानते हैं कैल्शियम की संयोजकता दो होती है, तो बनेगा क्या सी ए सी ए और यह वाला ओ और यहाँ का ओ, कितने ओ हो गए, दो ओ हो गए। इन दोनों ओ को यहाँ लीजिए और एच यहाँ पर कितना है, दो बार है, उस एच को भी यहाँ लीजिए, ठीक है। ये अब दो बार कर दीजिए, यानी ये हो गया सी ए ओ एच का ट्वाइस। इसको पढ़ते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड या इसी को कहते हैं बूझा हुआ चूना। अब दोस्तों देखिए C A O O H H यहाँ आ गया, यह सी एल टू बच गया, यह सी एल टू यहाँ पर आप दिखा देंगे, यही क्लोरीन गैस है, ठीक है। सबसे पहला काम यह करेंगे कि विरंजक चूर्ण को पानी में डालकर क्लोरीन गैस उत्पन्न करा लेंगे या बना लेंगे, ठीक है। अब दूसरा काम क्या करना है, आपको ले आना है ethyl alcohol C S three C H two O H, ये आप जानते हैं ये क्या है, ethyl alcohol है। ethyl alcohol को इस तरह भी लिखते हैं C two H five O H, ठीक है। थोड़ा जानकारी के लिए आपको बता दूं कि इसी ethyl alcohol को ग्रेन अल्कोहल भी कहते हैं, ठीक है। और ये इससे पावर पेट्रोल भी बनाया जाता है, ठीक है, या पावर अल्कोहल भी बनाया जाता है। दूसरी बात है दोस्तों, इसी की बिरादरी का या इसी की सजातीय श्रेणी का पहला मेंबर है C S three O H, इसको कहते हैं वुड अल्कोहल, वुड अल्कोहल, और ये पॉइजनस होता है दोस्तों, इसको पिया पीना नहीं चाहिए, ठीक है, इसको पिया नहीं जाता है, यानी कि इसको ड्रिंकिंग नहीं कर सकते आप इसका। अगर इसका व्यक्ति ड्रिंकिंग करता है या ड्रिंक करता है इसको, ठीक है, तो वह व्यक्ति अंधा भी हो सकता है, पागल भी हो सकता है और अंत में उसकी मृत्यु भी हो सकती है, ठीक है। तो देखिए यही है ethyl alcohol. अब पहले स्टेप में आप क्या किए हैं, क्लोरीन गैस उत्पन्न करा लिए हैं। दूसरे स्टेप में ethyl alcohol को ले आएंगे, यही ethyl alcohol है, सबका नाम आप लिखते जाइएगा, ठीक है। अब देखिए इस ethyl alcohol की अभिक्रिया इस क्लोरीन गैस से कराएंगे, क्लोरीन गैस आ गई, ठीक है। क्या हो रहा है ध्यान से देखिएगा और समझने की कोशिश करिएगा। जैसे ही इस ethyl alcohol की अभिक्रिया आप इस क्लोरीन से कराएंगे तो यहां पर दो जो एच है ना, दो हाइड्रोजन यहां पर आ जाएगा दो Cl के साथ, ठीक है। ये दो हाइड्रोजन इस दो Cl के साथ आ जाएगा। क्यों आ जाएगा? क्योंकि Cl पर हमेशा निगेटिव होता है, माइनस होता है, और H पर हमेशा प्लस होता है, ठीक। इस ethyl alcohol में से यह दोनों हाइड्रोजन निकल जाएगा, इसके साथ चला जाएगा और ये क्या बच जाएगा, देखिए C S three C H O, आप जानते हैं C S three C H O, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं एसिटल्डिहाइड, याद होगा आपको, पहले भी पढ़े हैं। ये देखिए क्या बनेगा, टू एच सी एल, क्या बन जाएगा दोस्तों, टू एच सी एल। इसको भूल जाइए, इसको ले लीजिए, अभी अभिक्रिया और आगे बढ़ेगी, अभी Chloroform बना नहीं है। Chloroform बनाने के लिए आपको चार अभिक्रिया करना पड़ता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। यह एसिटल्डिहाइड है, ले लीजिए इसको। अब तीसरी अभिक्रिया देखिए क्या होगी, यह एसिटल्डिहाइड लेके आइए यहाँ पर C S three C H O, ठीक है। और देखिए यहाँ पर क्लोरीन है ना, बहुत ही अधिक मात्रा में जब इस क्लोरीन को बनाए रहेंगे तो अब यही क्लोरीन फिर यहाँ आएगी और इस एसिटल्डिहाइड से अभिक्रिया करेगी। देखिए तीन सी एल टू, यही क्लोरीन यहाँ पर किससे अभिक्रिया करेगी, एसिटल्डिहाइड से। ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर तीन दुना के छह क्लोरीन है, छह क्लोरीन में से तीन क्लोरीन माइनस होगा और तीन क्लोरीन प्लस होगा। ध्यान दीजिएगा, मन में रखिए, इस छह सी एल टू में से मतलब छह सी एल में से तीन सी एल माइनस होगा, तीन सी एल प्लस होगा, ठीक है। रिएक्शन को समझने के लिए आपको क्या करना है, यहां पर देखिए तीन एच दिख रहा है, एच मतलब हाइड्रोजन होता है, एक हाइड्रोजन पर एक प्लस आता है, तीन हाइड्रोजन पर तीन प्लस आएगा। ध्यान समझने की कोशिश करिएगा। यहां से तीनों हाइड्रोजन प्लस होगा और वो तीनों किसके पास आ जाएगा, माइनस के पास। इस बात को मन में रखना है, ठीक है। मेन चीज आपको यह दिखाना है, यह दिखाना और आगे का दिखाना है, ठीक है। ये सब मन में रखना आपको। यहां से तीन एच प्लस होने के कारण यहां से प्लस आएगा किसके पास, माइनस के पास। यहां क्या बचा, सी सी एच ओ, और जब इसकी जगह खाली होगी तो ये वाला तीनों सी एल वहां जाके यहां जाके बैठ जाएगा। तो होगा क्या, सी, ये तीनों सी एल यहां जाएगा इसकी जगह पे और ये यहां से आ जाएगा इसके साथ, ठीक है। तो ये तीनों सी एल यहां जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये सी सी एल थ्री और ये सेम रहेगा सी एच ओ प्लस ये वाला तीन एच और ये तीन सी एल क्या बना देगा, तीन एच सी एल। अब दोस्तों इसको लेना है, ये क्या है, ये एसिटल्डिहाइड ही है लेकिन इसमें तीन बार क्लोरीन आ गया, ठीक। तो ये एसिटल्डिहाइड और ट्राइक्लोराइड हो गया, मतलब तीन क्लोरीन वाला एसिटल्डिहाइड हो गया। ये इसका आप ऐसे नाम बोल सकते हैं, ये है ट्राइक्लोरो और एक और दो, ठीक है। ये दो पर ट्राइक्लोरो आ गया, दो पर दो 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 ट्राइक्लोरो और ये दो कार्बन है तो एथेनल बोल सकते हैं इसको, ठीक है, ठीक है। दो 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 ट्राइक्लोरो एथेनल बोल सकते हैं या एसिटल्डिहाइड ट्राइक्लोराइड कह सकते हैं, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। अब चौथा स्टेप आइए, चौथा स्टेप में क्या करना है आपको, ये ले लीजिए, ठीक है, C C L three C H O. कितनी बार लेना है, दो बार लेना है, कितनी बार लेना है, दो बार लेना है। तो दो बार आप यहां भी ले सकते हैं, ठीक है। चलिए यहीं ले लेते हैं, आगे दो लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। या तो आप समझ रहे होंगे यही चीज है, ठीक है, वही चीज है यहाँ पे। अब इसकी अभिक्रिया करा दीजिए किससे, ये वाला देखिए, यही सी ए ओ एच का ट्वाइस यहाँ लेकर आ जाइए और इनके साथ अब क्रिया करा दीजिए, ठीक है। देखिए सी ए ओ एच का क्या ट्वाइस, ठीक। अब देखिए जब इनकी अभिक्रिया इनके साथ कराएंगे तो यह जो दोनों एच है वो यहाँ आ जाएगा बस, और ये पूरा यहाँ से टूट जाएगा, मतलब ये अलग ये अलग, और इस पूरे में से यह एच इनके साथ आएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, two C H C L three, यानी सी सी एल थ्री था, सी सी एल थ्री था, और ये वाला एच आके इनके बीच में बैठ गया यहाँ पे बस। अब क्या हुआ देखिए, क्या बचा अभी, अब यहां से क्या बचा, H C O H, sorry C H O, C H O, इसको आप क्या लिख सकते हैं, एच सी ओ लिख सकते हैं। एच एच हो गया, सी सी हो गया, ओ ओ हो गया, ठीक है। ये कितनी बार है, दो बार है, क्योंकि आगे दो लगा है, यह भी, यह भी दो बार हुआ, यह भी दो बार हुआ, ठीक है, क्योंकि सबके आगे दो लगा है। यहां पर ओ कितनी बार है, दो बार, ओ कितनी बार है, दो बार, ये भी ले लीजिए ओ, ये सब कितनी बार हो गए, दो बार। यहां से देखिए एच सी ओ दो बार है, ये भी ओ दो बार है, यहां पर हो गया एच सी ओ, और ये वाला भी ओ यहां जोड़ देंगे तो हो गया दो बार, और ये सी, बस। ये देखिए आपका यही क्या है, Chloroform है, ठीक है, यही आपका Chloroform है, ठीक। तो आशा करते हैं आपको ये चीज समझ में आ गई होगी, यानी कैसे कैसे बना है। देखिए सबसे पहले पद में क्या हुआ, सबसे पहले स्टेप में क्या हुआ, यहाँ पर क्या हुआ है, विरंजक चूर्ण को पाउडर, अ, पानी में डाले हैं तो ये क्या हो गया, जल अपघटन हो गया। क्या हो गया, जल अपघटन हो गया, ठीक है। दूसरे स्टेप में क्या हुआ, ethyl alcohol की अपक्रिया क्लोरीन से कराएं, इस अपक्रिया का नाम क्या हो सकता है, हैलोजनीकरण या क्लोरीनीकरण, हैलोजनीकरण या क्लोरीनीकरण। तीसरे स्टेप में क्या हुआ है, क्लोरीन से अपक्रिया हुई, यानी इसका भी नाम क्या हो जाएगा, हैलोजनीकरण, हैलोजनीकरण या क्लोरीनीकरण, ठीक है। इस स्टेप में क्या हुआ है, जल अपघटन हुआ, यानी जल से अपक्रिया तो नहीं हुई लेकिन जल जैसा ही यौगिक था, तो इसमें इसकी अपक्रिया इससे हो रही थी, इसको क्या कहेंगे, जल अपघटन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, जल अपघटन। तो आप कह सकते हैं कि जब, जब ethyl alcohol की अभिक्रिया, जब ethyl alcohol की अभिक्रिया किससे होती है, विरंजक चूर्ण से होती है, यानी जब ethyl alcohol की अभिक्रिया विरंजक चूर्ण से कराई जाती है तो उसके जल अपघटन, हैलोजनीकरण और ऑक्सीकरण से, देखिए यहां पर हाइड्रोजन निकल रहा है, ठीक है, हाइड्रोजन निकल रहा है, तो हाइड्रोजन का निकलना क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है, ठीक है। हाइड्रोजन का जुड़ना अपचयन होता है और हाइड्रोजन का निकलना आ, क्या होता है, हाइड्रोजन का निकलना क्या होता है, ऑक्सीकरण, और हाइड्रोजन का जुड़ना क्या होता है, अपचयन। तो यहाँ पर हैलोजनीकरण भी कह सकते हैं, और चूंकि अगर हाइड्रोजन निकल रहा है यहाँ से तो आप ऑक्सीकरण भी कह सकते हैं। तो फिर से सुनिए पूरी बात, जब जब ethyl alcohol की अपक्रिया विरंजक चूर्ण से कराई जाती है तो उसके ऑक्सीकरण, हैलोजनीकरण और जल अपघटन से Chloroform बनता है। इतना हिंदी में लिख करके और ये रिएक्शन आप लिख देंगे तो पूरी पूरी बात आपकी 100% गारंटी के साथ सही मान ली जाएगी, ठीक है। और ये रिएक्शन आपको देना है, जब आप ये रिएक्शन देंगे तो आपको 100% नंबर भी मिलेगा, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। आशा करते हैं आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए और अगर कहीं कुछ संदेह रह गया था, रह गया है तो उसे, उम, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर कीजिए। मिलते हैं इसी तरह के कंटेंट के साथ अगली वीडियो में। तब तक आप खुश रहिए, बेहतर रहिए, मस्त रहिए, आपका दिन शुभ हो।